हेलो फैंस, स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल सरसोती इंग्लिस क्लासज में मैं समीर सिंग लेकर आया हूँ आज एक बार फिर से आपके लिए क्लास 7 का हनी कॉम का ये 4 लेसन का पोएम है जिसका नाम है चिवी चिवी जो लिखा गया है माइकल रोजन के दोरा मैं आपको बता दू पहले कि राइटर क्या थे चिवी का मतलब क्या होता है और यहाँ पर टीचर इस्ट्रिण के बारे में क्या दिखाये गया है तो सबसे पहले हम बात करते हैं माइकल वेन रोजन के बारे में political columnist के रूप में भी बहुत ही प्रशिद्ध थे तो ये हैं हमारे writer, हमारे poet जिन्होंने ये चीवी नमक poem लिखी हुई है क्या मतलब होता है चीवी का ये चीवी है शीवी मत बोलना, चीवी का क्या मतलब होता है अगर आपको Hindi देखना हो तो यहां लिखा है सताना आक्रमण करना भी होता है, कभी-कभी आप भी आक्रमण करते हो किसी कमेंट करते हो, आपका जो कमेंट होता है वो आक्रमण की रूप में आता है, लेकिन जब वो teacher आपको समझाते है तो वो समझाना होता है आपको guideline करना होता है आपको बताना होता है कि अब आप छोटे हो आपको ये काम नहीं करना चाहिए लेकिन हम छोटे होते हैं तो हमें ये बात बूरी लगती है हमें लगता है कि teacher हमें परशान कर रहा है हमें सता रहा है, हमें रोक रहा है, हमें टोक रहा है वेट ऐसा नहीं होता है इसके एक और इंगलिश होती है नैग, नैग का भी मतलब होता है रोकना, टोकना, आग करना, सताना लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है भले टीचर नाराज हो करके एन्नाइंग हो करके आपको कुछ कहराओ करने के लिए आपको रोक राओ कुछ ने करने के लिए लेकिन फिर भी आपको वो समझना चाहिए क्योंकि वो आपके भलाई के लिए करता है यह है Sumeries Story का मैं आपको समझा दू कि यह poem जो है आप परचित होंगे कि आपके जो टीचर्स होते हैं प्राइमरी स्कूल के वो बड़े सक्त होते हैं उनके रूल्स भी बड़े सक्त होते हैं वो सब के साथ ऐसा होता है चाहे वो अच्छे बच्चे हो चाहे वो बुरे बच्चे हो लिकिन यह क्या बताया जाता है आपको क्या ये rules आपके लिए अच्छे होते हैं आपके लिए safe होता है कि आप वहाँ पर अपने आपको महफूज पाते हो ऐसी घटना poet के साथ घटित हुई थी तो poet जो है यहाँ बताना चाहता है कि teachers नाराज होकर के उन्हें कई तरीके बताते हैं आप भी poem को पढ़िए और जो बच्चा आपको यहाँ दिखाया गया है वो बच्चे को हटा करके आप खुद रह जाए कि आप मैं ही यह बच्चा हूँ और मुझे teacher यह यह बाते कहता है अगर तो मुझे गुसा करना चाहिए या उसकी बात माननी चाहिए आप खुद देखिए और मुझे comment box में comment करिएगा कि आपको यह बाते अच्छी लगी या बुरी लगी ऐसा कहना लोगों का सही है या गलत है तो शुरू करते हैं poem की line by line grownups grownups मतलब होता है बड़े लोग आपसे बड़े लोग चाहिए वो teachers हो चाहिए वो parents हो चाहिए वो आपके पड़ोसी हो तो जो बड़े लोग होते हैं say वे कहते हैं क्या कहते हैं things चीजें like इस तरीके की किस तरीके की चीजे कहते हैं बड़े लोग बड़े लोग क्या क्या कहते हैं अब सुनिएगा पहला चीज कहते हैं, आप एक, दो, तीन, चार, पांच करते रहे हैं, क्या-क्या कहते हैं बड़े लोग, क्या-क्या रोकते हैं करने के लिए बड़े लोग, क्या-क्या कहते हैं कि ये करो, सुनिएगा, पहला कहते हैं, speak up, कभी-कभी आप धीरे बोलते हो, कहते हैं, तेज ब नहीं बोलो तो बोलो फिर कहता है don't talk with your mouth full don't talk मत बात करो with your mouth full जब मुह भरा हुआ हो जैसे यह बंदा खाया हुआ है कुछ और उसी समय बोलता है कोई बोल दिया कुछ कुछ कह दिया और उसने बोलना शुरू कर दिया तो चुकि यह बुरी बात होती है आपको भी पता होगा इसलिए यहाँ पर समझाया जाता है आपके बड़ों के द्वारा आपके टीचर्स के द्वारा कि जब मुह भरा हो मुह में खाय वाय हो कुछ तो मत बोला करो कुछ लोग पान खाके कुछ लोग कुछ तंबाकू या कुछ और चीज़े खा करके वो तब भी बोलते हैं और आप जब बड़े होंगे ना तो आप ऐसा गलती नहीं करोगे क्योंकि शायद ऐसे लोग जो पान पुकार शुपर खा करके और बोलते हैं लोगों से वे इसलिए वे ऐसा करते हैं क्योंकि उनको बच्चमन में टीचर्स ने नहीं समझाया तो शायद वो गलती जो किये वे आप ना करो इसलिए यहाँ पे पोएट ने आपको समझाने की कोशिश की है दोंट इस्टेयर फिर आपसे टीचर या आपसे बड़े लोग कहते हैं घूरो मत कभी-कभी आप घूरते हो टीचर ने आपको खड़ा कर दिया कहा बिटा ये बताओ आप टीचर को घूरने लग टीचर ने आपको डड़ दिया आप उसको घूरने लगे आप अपने माता पिता को घूरने लगे तो इस टेयर मतलब होता है घूरना आप घूरा मत करिये देखे ये सब चीज़ें आपके फायदे के लिए आशा है आपको ये सच लग रहा होगा सही लग रहा होगा आपको बुरा नहीं लगना चाहिए ऐसी बाते जब आपके टीचर्स कहते हैं तो अगला है don't point don't point आप point मत क्या करो किसी चीज़ पर बीच में आप point करना सुरू कर देते हो बीच में आप बोलना सुरू कर देते हो या हाथों से इशारा करना सुरू कर देते हुआ जैसे कि normally कभी कभी होता है कि आप exams में भी point करते हो या आप class में ही जो होते हो class में बैठे हो आप point करना सुरू कर देते हो यहां से वहां वहां से वहां तो बहुत साइज यह पॉइंट में बहुत साइज चीज़ आती है जो आपको नहीं करने चाहिए डोंट पिक यूर नोज पिक अपना जो नोज है वो आप मच चूओ मत पकड़ो नोज में उंगली मत डालो या ऐसा मत कोई जैसा वच्चा कर रहा है यह गलत काम है यह बुरा काम है तो चुकि आप जब छोटे होते हो तभी आपको यह बताना जोरी होता है इसलिए यह प्रामरी स्कूल है फिफ्ट तक का स्कूल होता है जिसमें आपको वहां समझा दी जात आप द्मलिए एब स्कूल करिब हो तो अगर आपको अलंकार जानना होगा न तो मैंने अलंकार यानि इंग्लिष में फिगर आफ स्पीच का वीडिये बनाया हुआ है आप धूर लीजेगाButle lis't में जाके प्ले locks अपको मिल जाएगा तो next चलते हैं यह है sit-up फिर आपसे क क्या कहते हैं बड़े लोग बैठ जाओ आप खड़े खड़े रहते हो बैठ जाओ कहते हैं आप बैठते नहीं हो क्योंकि मानलो आप टीवी देख रहे हो आपको दिखनी रहा है और आप खड़े हो आप पीछे वालों को परशान कर रहे हो आप खुद परशान हो करके दूसर आप प्लीज नहीं कहते हैं दोगे तो शायद वो मान जाएगा क्योंकि शब्दों की इतनी ताकत होती है वो किसी को बी आपके सामने जुखा सकता है फिर कोई कहता है less noise आप गर में शोर कर रहे हो तो कोई कहता है less less मतलब come noise मतलब sure sure कम करो या shore मत करो तो ऐसा भी लोग कहते हैं आपको मान जाने चाहिए उनकी बातों को फिर से कोई कहता है shut the door दर्वाजा बंद कर दो behind you आप कभी-कभी मान लो आप घर में आते हो दर्वाजा खोल करके तो आगे लेकि आप दर्वाजा बंद नहीं करते तो जैसे खोलते हो ना वैसे बंद कर दो कभी कि आप दर्वाजा खोल करके बाहर जाते हो तो खोल करके बाहर तो चले जाते हो आप लेकिन बंद नहीं करते हैं तो आप बंद किया करो तो जैसे ही आप जाओ आपके पीछे जैसे दर्वाजा हो आप आगे बढ़े दर्वाजा आपका खुला है आप उसको बंद कर दीजे आप अंदर आते भी बंद कर दो और बाहर जाते भी बंद कर दो देखो ये क्यूट सा बच्चा है जो आपको बड़ा दिखाऊ मैं अगर आपको दिख रहा होगा ये वच्चा कितने अच्छे से कितने सलीके से खड़ा नहीं हो पा रहा है बट बंद कर रहा है दर्वाजा तो आप भी दर्वाजा बंद कर दो जब भी बाहर जाओ या अंदर आओ तो ड्रैग मतलब होता घसीटना अपने पैरों को मत घसीटना कभी कभी आप बैठे हो तो पैर रगड़ना शुरू कर देते हो पैर घसीटना शुरू कर देते हो आप पैर हिलाना शुरू कर देते हो आप तो ऐसा मत किया करो अपने पैरों को रगड़ों मत घसीटों मत हिलाओ haven't you got a hankey कभी कभी आप ऐसे चीक ना सुरू कर देते हो कि आप के पास कुछ नहीं है तो आप पानी पिने गए आप अपने कपड़े में पौच लिए अपने हेंकी नहीं लाइं अगर नहीं लाई तो ले करके आये करो यह हेंकी यह अपने साथ लिया करो जब भी packaged overall करना हो आपको को एल्ड माउध को वाइप करनी हो पोचना हो तो आपको इसका यूच करना चाहिए, आपको पोचना चाहिए, हैंकी से, रुमाल से, तो क्या तुम नहीं लाएं, अगर नहीं लाएं, तो अब इसे लाना सुरू कर दीजिए, आप, आपके पास अगर नहीं होता है, तो आप भी लाना सुरू कर दीजिए, take your hands out of your pockets, देखो, छोटे से take your hands, अपने हाथों को out कर लो, बाहर कर लो, अपने pocket से, अपने pocket से, अपने जेब से अपने हाथों को बाहर कर लिया करो, क्योंकि बड़ों के सामने जब हम खड़े होते हैं, तो अब यह अबद्रता माने जाती है, जब हम दोनों हाथों को pocket में रख करके खड़े होते हैं इसलिए अपने हाथों को बाहर करके खड़े हो फिर से कभी आपसे कहता है फिर से आपको लोग समझाते हैं pull your socks up, कभी कभी आपके socks आप नहीं होते हैं उपर नहीं होते हैं, नीचे होते हैं तो socks को जैसे ये बच्चा जो है वो उपर कर रहा है, उपर की तरफ खीच रहा है आप जितना socks उपर होता हो आप पूरा उपर तक socks को कर लिया करिए उसको ढिला मत छोड़ा करिए stand up straight आप कभी कभी सीधे, कभी कभी का मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे सीधा नहीं खड़ा होते और ना इस सीधा बैठते हैं वो बैठते हैं तब भी सीधा नहीं बैठते हैं खड़ा होतें तब भी सीधा नहीं खड़ा होतें मुझे लग रहा है आप इस समय भी सीधे बैठे नहीं होंगे लेटे होंगे तो भी आपके हालात ऐसी होंगे इसलिए आपको बच्पन से ही सिखा दिया जाता है बच्पन से आपको कहा जाता है कि आप टेड़ा मत खड़ा हो आप सीधा खड़ा हो ये ये गलत है ये सही है आप बैठिये तो सीधा बैठिये खड़े हो ये तो सीधा खड़ा हो ये 5th class तक बच्चों को गर ये चीजे समझा दी जाती है तो बड़े हो करके वे इन बातों को समझ जाते हैं और वो बड़ों को भी समझाना शुरू कर देते हैं तो अभी से आप समझ जाएए और दूसरों को अपने घरवालों को भी समझाएए कि सीधा खड़ा हो ये सीधा बैठिए say thank you, कभी-कभी आप लोग किसी से कुछ मांगते हो, सामने वाला आपको वो चीज दे देता है, जैसे pen हो, copy हो कुछ और देना हो, बट आप thank you नहीं कहते हैं, आप उसे thank you कहिए अगर आप thank you कहते हो, तो बहुत बढ़ियां करते हो बट अगर आप नहीं करते हो, तो आप करना शुरू कर दीजिए और कभी-कभी ऐसा होता है, कि सामने वाला आपको नहीं देता, तो आप उस पर गुसा करते हो, thank you कहने की बात छोड़िया आप बहुत abusive language का यूज भी कभी-कभी कर देते हो, जो घलत है आपको अगर वो देता है, तो thank you नहीं देता है, तो भी thank you बोलू thank you बोलने में क्या जाता है, विश्वास करिएगा अगर आपने thank you बोल दिया और उस बंदे ने नहीं दिया है पेन आपको, तो भी आपने बोल दिया अगली बार पका वो देगा, क्योंकि शब्दों इतनी ताकत होती है न, वो कुछ भी कर सकता है सच बताओ मैं, तो thank you बोलना सीख लीजे आप, कुछ भी, मम्मी, पापा कोई भी हो आपसे बड़ा, बड़ा हो चोटा हो, thank you बोलिए, चाय कोई आपको दे रहा है thank you बोलिए, आपको खाना कोई खिला रहा है, thank you बोलिए, पानी पिला रहा है, thank you बोलिए, जो कोई आपके लिए कुछ भी कर रहा हो, माँ, बाप, भाई, बहन कुछ भी कोई कर रहा हो, आपके लिए say thank you, आप उनसे thank you बोलिए, बोलिए, ऐसा नहीं स्लेट पर लिक करके दिखाईए, आप बोलिए, ठीक है, don't interrupt, कभी-कभी बड़े दो बात कर रहे होते हैं, कभी-कभी भाई-बहन बात कर रहे होते हैं, कभी-कभी teachers, बच्चे, किसी और बच्चे से बात कर रहे हैं, आप बीच में interrupt करते हो, interrupt मतलब होता है, दखल अंदाजी देना, यानि कि बीच में कुदना, बीच में टांग अडाना, आप बीच में टांग अडाते हो, teacher चिलाता है, चुप रहो, तुमसे बोला मैंने, लेकिन आप फिर भी बीच में टांग अडाने की आदत आपकी बहुत पुरानी हो चुकी है, आप छोड़ते नहीं इस चीज को, तो ये गलत बात है, आपको, आपको interrupt नहीं करना चाहिए, आपको किसी के बीच में बोलना नहीं चाहिए, ठीक है, don't interrupt, मत दखल अंदाजी दो किसी को, no one thinks you are funny, को आप किसी का मजा कर रहे हो किसी क्लास में, किसी क्लास में अपने कलिक का, अपने बच्चे का, अपने क्लासमेट का किसी का मजा कर रहे हो, और सब लोग आपको देखकर के हसते हैं, क्योंकि आप मजा ले रहे हो उस बच्चे का, आपको लगता है कि वो बच्चे मेरे कारण हस रहे हैं यानि कि मैं हीरो बन चुका हूँ बड़ा handsome, बड़ा cute, बड़ा शांदार बच्चा हूँ बट ऐसा घलत है आप उस बच्चों के लिए जो बच्चे क्लास में हैं उन बच्चों के लिए आप मजाक का पातर हो आप पर वो मजाक कर रहे हैं जो आप कर रहे हो ना किसी और का मजाक वो आप पर मजाक कर रहे हैं वो उस बच्चे पर मजाक नहीं कर रहे हैं जिसका आप मजाक कर रहे हो यानि आप किसी का मजा मत लिया कीजिए आपको लगता है कि आप बड़े funny हूँ आप बड़े मजाकिया हो आप बड़े खुश मिजाज हो आप हीरो हो क्लास के ऐसा बिलकुल नहीं है ऐसा कोई नहीं सोचता आपको दूसरों के बारे में सोचना चाहिए दूसरों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए अगर आप किसी का मजाक नहीं उड़ाओगे तो आप कभी भी किसी के मजाक का पातर नहीं बनोगे आपका भी कोई मजाक नहीं उड़ाएगा लास्ट लाइन है जो कभी कहता है यहाँ पे टेक यूर एल्बो आफ दे टेबल अपने एल्बो को एल्बो मतलब यह देखेगा ध्यान से ऐसे आप टेबल पर रख कर के बैठ जाते हुआ जो कि गलत होता है अब अधृता मानी जाती है यह बुरा व्योहार होता है बड़ो के सामने असा करना अच्छा नहीं माना जाता बच्चों के लिए तो टेक यूर एल्बो आफ अपने एल्बो को टेक आफ कर लो अपने elbow को हटा लो अपने elbow को table से हटा लिया करो ऐसे मत बैठा करो नेक्स्ट आप चलते हैं यहाँ पर लिखा है last जो line है Can't you make your own mind up about anything Can't you make your own mind कि आप अपने दिमाग को ने चला सकते किसी काम के लिए क्या तुम अपने दिमाग से कुछ नहीं कर सकते क्या तुमसे कुछ नहीं होता देखो बच्चा सोच रहा है घंटी बज गई है बिजली जल गई है बल बजल गया है बच्चे की दिमाग का तो यहाँ पे बड़े लोग आपसे कहते है तुमसे कुछ नहीं होता क्या तुम्हारा दिमाग नहीं काम करता क्या तुमसे नहीं कुछ हो पाता कि तुम कुछ काम कर लो तुम कुछ खुद से सोच लो खुद से पढ़ लिया करो तुमने कहा कि नहीं से नहीं पढ़ाया गया था कल तो कैसे पढ़ें टीचर कहता है खुद से भी कर लिया करो बेटा बड़े हो चोगी हो अब खुद से करना सीखो तुम्हार पास दिमाग नहीं तुम खुद से करो कोई कहे तभी करोगे कुछ काम खुद से करना चाहिए कोई कहे तभी करना चाहिए यह गलत है ठेक है तो आप भी ऐसे जो आपको समझाया जा रहा है ऐसे करना शुरू कर दीजे अगर आपको अच्छा लगा हो तो comment box में लिखिएगा कि मुझे अच्छा लगा ये चीज और नहीं अच्छा लगा तो आप लिखिए कि यह सा बुरा होता है ऐसा teachers या बड़े लोग आपको सताने के लिए करते है like का button जरो प्रिस करिएगा क्योंकि ये poem खत्म हो चुका है हम चलते हैं कुछ solution में जो questions के जो book के आपके पीछे है जो आपके poem के पीछे लिखा हुए question उसका answer यहाँ पर लिखा हुए page number 70 में आप देख लिजएगा यहाँ लिखा हुए 70 का पहला question इसका answer यह है screenshot लिजएगा आप बाद में इसको लिख सकते हैं यह दूसरा question उसका answer है यह तीसरा question इसका answer यह 4 और इसका answer इस तरीके से यह poem खत्म होती है इसका solution खत्म होता है आशा आशा आपको poem यह समझ में आ गई होगी तो इस तरीके से हम चलते हैं next video के साथ तब तक के लिए बस आपको यही कहूंगा कि like जरूर कीजएगा subscribe कर लिजएगा अपने दोस्तों को share भी कर दीजएगा क्योंकि share करना भी बहुत अच्छी बात होती है तो मिलते हैं next video के साथ तब तक अपना ख्याल कियेगा thank you for watching the video